ताजबाद उमरेड रोड स्थित हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट में पूर्व अध्यक्ष और पूर्व सचिव द्वारा करोड़ों की हेराफेरी का मामला सामने आया है, जिसकी शिकायत हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के नवनियुक्त अध्यक्ष प्यारे खान और सचिव अहमद अली ने की है। और इन सारे आरोपों का हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के पूर्व अध्यक्ष शेख हुसैन ने बीसीएन समक्ष बात करते दरमियान खंडन किया। इस संदर्भ में प्यारे खान इन्होंने बीसीएन समक्ष अपनी प्रतिक्रिया साझा की।
नहीं, ये जो घोटाला है ये हमारे आने के पहले का, हमने आरोप लगाया ऐसा नहीं है। ये इन्हीं के जो सीए थे अकाउंटेंट मिस्टर पालीवाल, उन्होंने ही इन पे आरोप लगाया। लेकिन इसमें सबसे बड़ा विषय ये है कि मिस्टर जीएम कुबड़े ने इसको क्यों नहीं उठाया। एक्चुअली क्या होता है, मैं आपको ये बताता हूँ। ये श्री पालीवाल जी की एक रिपोर्ट है, उसमें ये लिख रहे हैं debit balance for from ex trustee and no action is taken for recover. तो ये तो इनको उठाना था। और इसमें एक मामला क्या होता है, सप्रेशन ऑफ मटेरियल फैक्ट, तो ये एक नहीं बताने वाला भी इसका आरोपी बनता है। तो मिस्टर जीएम कुबड़े ने क्यों नहीं बताया, मेरे को सबसे अलग ही विषय वो लग रहा। तो इसमें हो सकता है कि मिस्टर जीएम कुबड़े को भी पुलिस आरोपी बनाए।
बिल्कुल, जैसे आपने वो बताया कि जीएम कुबड़े जो है उन्होंने क्यों ये मुद्दा नहीं उठाया, यही बात जो है शेख हुसैन जो पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं उन्होंने भी कही कि जो मतलब 2016 के बाद पाँच साल होते आ रहे हैं इस बात को, उन्होंने इस मुद्दे को क्यों नहीं उठाया?
जी। क्योंकि क्या है, देखिए ये तो उनकी गलती है। अब वो गलती मैं तो नहीं कर सकता। एक ने अगर क्राइम किया और मैं भी क्राइम करूं तो उनमें और मुझ में कोई फ़र्क नहीं, जबकि वो कानून के इतने बड़े जानकार थे, उन्होंने क्यों नहीं किया। सबसे पहले तो इसमें मैंने देखा कि सेक्शन 33, 34, 35 इसका सबसे बड़ा उल्लंघन हुआ है। क्योंकि जब भी कोई ट्रस्ट कोर्ट बिठाता है तो उस ट्रस्ट का काम होता है क्या हर साल आपको ऑडिट करना है, तो ये ऑडिट ही नहीं हुआ। और जब उसमें उस पैसे का जवाब, क्योंकि मेरे भी यहाँ से जाने के बाद मैं तो तीन साल के लिए आया, मेरी कोई किसी से दुश्मनी नहीं है, सारे लोगों से मेरे अच्छे रिलेशन है, लेकिन मैं आरोपी नहीं बन सकता ना।
बिल्कुल।
मेरे को तो जो है वो लोगों के सामने या प्रशासन के सामने रखना पड़ेगा कि भाई मेरे कोई ऐसा ऐसा मिला है, मेरे को बताना ज़रूरी है। अगर मैं नहीं बताऊंगा तो मैं भी चोर। जो गवर्नमेंट की एक जो गाइडलाइन है कि आपको इसमें इस इसके अंतर्गत आपको ये चैरिटी को कंफर्म करना है, ये पुलिस को कंफर्म करना है, तो वो तो मुझे करना ही पड़ेगा। अगर मैं नहीं करूँगा और तो मेरा भी हाल आगे चल के जीएम कुबड़े साहब जैसे ही होगा।
बिल्कुल, ऑडिटर को भी बदला जा चुका है, ऐसा भी आरोप जो है लगाया जा चुका है।
नहीं नहीं नहीं, ऑडिटर को बदलाया नहीं गया। ऑडिटर अभी देखिए पालीवाल साहब ही है, मिस्टर जो पालीवाल है वही है ऑडिटर। लेकिन हमको डाउट हुआ तो हमने एक ऑडिटर से और इसका रिपोर्ट लिया कि भाई ये सही है या गलत है करके। तो सेकंड ऑडिटर ने भी बताया कि भाई ये सही है करके।
अच्छा, जिस तरह से आरोप लगाए जा चुके हैं पैसों का जो घोटाला किया गया है उसका खंडन करते हुए शेख हुसैन जो पूर्व अध्यक्ष थे उन्होंने कहा कि हमारे पास सारे स्टेटमेंट जो है बैंक के हैं वो झूठे नहीं हो सकते, इस पर आप क्या बताओगे?
नहीं, सबसे पहला तो लफड़ा यह क्या कोई भी चेयरमैन या कोई भी ट्रस्टी इंडिविजुअल अकाउंट के अंदर पैसा नहीं ले सकता। भाई उसका एक सिस्टम है कि आपको गवर्नमेंट ने गाइडलाइन बनाया है कि आपको चार हज़ार के ऊपर जो भी पैसा, एक तो कैश खर्चा नहीं कर सकते, उसके बाद जो भी आपको बड़ा पैसा खर्चा करना है, एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख, उसके तीन कोटेशन बनाने होंगे जो चैरिटी कमिश्नर द्वारा एक लिखित में दिया गया है कि आपको इस सिस्टम से काम, तो वो सिस्टम पे अमल ही नहीं हुआ है वहाँ पे। और दूसरी बात, आपने पैसा लिया अपने अकाउंट में, मेरे को उससे कोई आपत्ति नहीं है, जबकि अकाउंट में आपने पैसा लिया आप वहीं पे ही गुनाहगार बन गए हो, लेकिन मेरे को उसमें भी कोई आपत्ति नहीं। लेकिन जो पैसा लिया है उसका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स ही नहीं है ना कि वो पैसा गया कहाँ, वो पैसे का क्या हुआ।
शेख हुसैन जी है, इन्होंने यह भी कहा है कि बेबुनियादी आरोप लगाकर राजनीति कर मेरी छवि खराब की जा रही है।
अरे भाई देखिए, अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं बेबुनियाद आरोप लगा रहा हूँ तो आप जब भी जहाँ भी बोलेंगे, जितने का भी आप क्लेम मेरे पे करेंगे, मैं विद इन वन आवर्स अगर मैं गलत हूँ तो उतना मैं आपका मानहानि का दावा एक मिनट में आपको कोर्ट जाने की ज़रूरत नहीं। अगर मैं गलत हूँ या प्रशासन मेरे को गलत साबित कर दे कि ये मैंने गलत किया है या गलत कुछ, मैं तो देखिए मैं एक आम इंसान हूँ, मेरा कोई पॉलिटिकल पार्टी से कोई लेना देना नहीं है और ना मैं किसी पार्टी का आदमी हूँ, मैं एक बिजनेसमैन हूँ और अकाउंट मेरे को बहुत अच्छे से समझता है। अभी आप जाके ताजाबाद ट्रस्ट में जाके आप अकाउंट जिस दिन से मैं आया हूँ उस दिन से आप चेक कर लीजिए कि अकाउंट क्या होता है, आपको एक एक पाई का हिसाब मिल जाएगा। आप चाहे तो वहाँ जाइए, देखिए वहाँ का रैंडमली कोई भी डेट का जिस दिन से मैं आया हूँ उसका आपको एक रुपये का भी बाजू में सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स मिलेगा। इन्होंने सबसे बड़ा उल्लंघन thirty three, thirty four, thirty five का ये किया है कि जब गवर्नमेंट ने आपको यहाँ भेजा है और आपको बोला है कि भाई चैरिटी कमिश्नर को हर साल का आप ऑडिट रिपोर्ट दीजिए, क्यों नहीं दिया आपने? ये सबसे बड़ी गलती है। अगर आज मैं बिना ड्राइविंग लाइसेंस के अगर गाड़ी चलाता हूँ तो मैं गुनाहगार हूँ कि नहीं हूँ? गवर्नमेंट ने बोला है कि आपको ड्राइविंग लाइसेंस लेके ही गाड़ी चलाना है। अगर मैं बिना लाइसेंस के गाड़ी चला रहा हूँ तो मैं तो गुनाहगार हूँ ना।
बिल्कुल।
तो ऐसा चैरिटी ने बोला है कि आपको हर साल ऑडिट करना है, तो आपने क्यों नहीं किया?
उनका कहना है कि ऑडिट तो हो चुका है, तब ये बातें सामने नहीं आई है। इस पर
उनके समय ऑडिट हुआ ही नहीं। ऑडिट करवाया श्री जी एम कुबड़े साहब ने, ये देखिए, और ये उसकी रिपोर्ट है। There is debit balance of rupees forty four eighty eight zero two five eight from ex trustee and no action is take for recovery. तो ये मेरे हाथ का तो लिखा नहीं है।
यह भी कहा कि पुलिस में शिकायत करने से पहले आपने उन्हें बताया नहीं, डायरेक्ट पुलिस में शिकायत की गई है।
मैंने लीगली उनको एक नोटिस भेजा सेवन डेज़ का। सेवन डेज़ का नोटिस भेजने के बाद उनके दोस्तों को बोला, उनके दोस्तों को बोल, बोलने के बाद वो उनको जब सेवन डेज़ का हमने नोटिस दिया था, आप मेरे से आके ट्रस्ट में मिल लेते, मेरा नंबर तो सभी लोगों के पास है, आप पूछ लेते, मैं आपको बता देता, आप मेरे को बता देते कि भाई ये पैसे का, लेकिन पैसे का जवाब तो देना है ना, क्योंकि वो गवर्नमेंट लोगों का एक एक रुपया जमा किया हुआ पैसा है वो, और उसका जवाब मेरे को भी देना है, आपको भी देना है, सबको देना है। क्योंकि बहुत लोग अपनी मेहनत से एक एक रुपया दो दो रुपया करके बाबा की पेटी में दान करते हैं। और अभी तो ये बहुत छोटा है, इसमें इतने बड़े बड़े लोग इन्वॉल्वमेंट है। यहाँ की साढ़े चार एकड़ जगह बेच डाली गई है, मैं आपको बता दूँ। और इतने सारे लफड़े के मैं आपको बता नहीं सकता अभी कितने लोगों पे एफ I R होंगी। इसमें बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर भी है, एक कॉन्ट्रैक्टर का हमने ऑडिट किया, उसमें भी हमको पचास लाख रुपए का लफड़ा दिख रहा है। तो बहुत सारे लफड़े लफड़े एक नहीं, कई भू माफियाओं ने यहाँ की करोड़ों रुपए की ज़मीन बेच डाली। एटी फोर एकड़ में से आपको आज अगर ज़मीन देखोगे तो आप पच्चीस छब्बीस एकड़ ज़मीन दिखेंगी। तो हम सब सब इस पे काम कर रहे हैं, ऐसा कोई ये नहीं, जिसने गलत किया है वो जेल के सलाखों के पीछे रहेगा, और जिसने सही किया उसको डरने की ज़रूरत नहीं, हम उसके साथ हैं, हम उसका सपोर्ट करेंगे। हमारी ऐसा किसी से पर्सनल दुश्मनी नहीं। अगर कोई व्यक्ति गलत नहीं है तो उसके लिए मैं कहाँ जहाँ जाना पड़े मैं जाऊँगा। अगर उसकी गलती नहीं है वो अपनी बता दे कि मेरी गलती नहीं है, या तो कोर्ट बता दे या पुलिस बता दे कि इस व्यक्ति की गलती नहीं है और ये ईमानदार व्यक्ति है, तो उस, उसके आगे मैं हाथ जोड़ के माफ़ी मांगूंगा कि भाई मेरी गलती है।